Hello everyone, welcome to the channel. It's me Simran Sahni. तो ऑल the class 12 students इनका इंग्लिश का एग्जाम है। अभी हम देखने वाले हैं poetic devices of each and every poem of class 12 English. ये पोइटिक डिवाइसेस को बाय हार्ट दिमाग में बसा लो, यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। 10 नंबर आप मान सकते हो, 8 नंबर, 7 नंबर, 5 नंबर, ठीक है। हर जगह पर पोइटिक डिवाइस पूछे जा सकते हैं जहां तुमने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है जी। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखो, each and every poetic device आपको समझ में आ जाएगा। और जो है स्टार्ट करते हैं हम अपनी पोइटिक डिवाइस पहली पोम से, जिसका नाम है माय मदर एट 66। इसकी राइटर कौन है मुझे जल्दी से लाइव चैट में बता दो, या सिंपल कमेंट सेक्शन में जहां भी तुम्हारा मन करे मुझे बताओ। पोइटिक, अ, जो ये पोएम है इनकी जो है, अ, राइटर कौन है, पोएट कौन है, किसने लिखी है, ठीक है जी। सबसे पहला जो इसके अंदर पोइटिक डिवाइस यूज हुआ है वो हुआ है सिमिली। कहाँ पे हुआ है? और her face ashen like that of a corpse में and as a late winter's moon में। अब ये सिमिली, ये कौन सा पोइटिक डिवाइस होता है? जैसे कि आपने बचपन में बहुत बार ये ना फर्स्ट सेकंड क्लास में हमें लर्न कराए जाते थे, एज स्वीट एज शुगर, हमारे पोइटिक डिवाइसेस होते हैं एज स्वीट एज शुगर, ठीक है, ये आपको याद होगा ये वाला। ये जो है जब भी किसी चीज़ का कंपैरिजन, अब हम क्या कह रहे हैं, मीठा कित-, कितना मीठा, चीनी जितना मीठा, तो ये क्या हो रहा है, एक टाइप का कंपैरिजन हो रहा है। हम मिठास की कंपैरिजन किससे करें, चीनी की मिठास से। जैसे कि मैं कह रही हूँ स्मूथ लाइक बटर, ये क्या है, ये एक सिमिली है। क्यों है सिमिली भाई? हम कह रहे हैं कोई चीज़ इतनी स्मूथ है जितना बटर होता है, जैसे बटर होता है ना बिल्कुल मक्खन सा, वैसे इसका मतलब ये हुआ। तो ऐसी बहुत सारी सिमिलीज हमारी दुनिया में यूज़ होती हैं, उनमें से दो आपकी पोम में यूज़ कर रखी है हमारी मैडम ने। Her face ashen like that of a corpse, वो कह रही है कि उनकी माता का जो शक्ल थी उस समय, जो फेस था वो एशन, एशन मतलब होता है राख, राख जैसा हो गया था और बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कोई कॉप्स हो, जैसे कोई डेड बॉडी हो। तो जब भी आपको किसी पोइटिक डिवाइस पूछा गया हो, वहां अगर आपको एज दिख जाए या फिर आपको लाइक दिख जाए तो समझ जाना सिमिली है, क्योंकि सिमिली में कंपैरिजन एज एंड लाइक का यूज करके होता है। जैसे एज वाला एग्जाम्पल आप देखो, as a late winter's moon, वो अपनी माँ को क्या कहती है बाद में अपनी शक्ल को, कमला दास कहती है कि मेरी माँ की शक्ल लेट विंटर की मून की तरह लग रही थी। और लेट विंटर का मून से ही कंपेरिजन उन्होंने क्यों करा, क्योंकि लेट विंटर का मून क्या दिखाता है, सर्दियों का जो चांद होता है वो दिखाता है डेथ का सिंबल होता है वो, क्योंकि उस चांद में वो चमक नहीं होती है जो उसमें गर्मियों में होती है। वैसी उनकी माँ के चेहरे के साथ था जो बचपन में जब उन्हें देखती थी, जब उनकी माँ जवान थी, जो चमक थी अब वो उनके फेस पे नहीं रही थी। नेक्स्ट आपको देखो, आपका नेक्स्ट पोइटिक डिवाइस है परसोनिफिकेशन। ये बहुत आसान होता है, जब भी हम किसी चीज़ को ह्यूमन लाइक करेक्टर देते, जो चीज़ ह्यूमन ना हो, ठीक है, जो ह्यूमन ना हो उसको हम ह्यूमन लाइक करेक्टर दे रहे हैं तो वो हो गया ह्यूमन जैसा काम उससे करवा रहे हो, गया पर्सोनिक। जैसे अलग स्प्रिंटिंग, स्प्रिंट क्या होता है, बहुत तेज दौड़ना, बट क्या पेड़ दौड़ते हैं? नहीं भैया, पेड़ तो दौड़ते नहीं, पेड़ तो स्टिल रहते हैं। तो जब भी ह्यूमन लाइक करेक्टर दे दे हम किसी भी ऐसी चीज को जो ह्यूमन नहीं है, that is personification. तो ये आ गया हमारा personification. Next, merry children spilling out of their homes, ये हुआ मेटाफर। मेटाफर मतलब जब भी हम कंपेरिजन करते हैं बट उस कंपेरिजन में एज और लाइक नहीं यूज कर रखा होता तो वो मेटाफर में आ जाता है। लास्ट आता है इसमें सिमिल, अ, जो है स्माइल, स्माइल एंड स्माइल, जो वो कहती हैं all I did was smile, smile and smile, मैं हंसी हंसी मुस्कुराई मुस्कुराई एंड मुस्कुराई। तो उन्होंने क्यों क्या ऐसे बोला? क्योंकि उन्होंने यहाँ पे पोइटिक डिवाइस यूज करा रेपिटेशन। रेपिटेशन क्यों यूज होता है ये लर्न कर लो सीधा, इसी में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। यहाँ पे रेपिटेशन यूज होता है किसी भी बात का आपको ना किसी पे मतलब एम्फोसिस करने के लिए। जैसे हम कहते हैं ना कि भाई कोई बात को आपको जोर डालना है, तो उन्होंने हंसी थी, हसीन थी अपना पेन छुपाने के लिए, अपना दर्द छुपाने के लिए, तो वो जोर डालने के लिए उन्होंने कहा मैं स्माइल करा, स्माइल करा और स्माइल करा। ठीक है जी, तो ये हो गया आपके पोएटिक डिवाइस माय मदर 66 की कंप्लीट। एक बार दोबारा और भी है देख लो, कुछ दर्द छुपे हुए पोएटिक डिवाइसेस हैं ये जो कई बार पूछे जा सकते हैं। जैसे कि इट एलिट्रेशन भी इसमें कहीं ना कहीं यूज हुआ। एलिट्रेशन मैंने आपको बताया है, जब भी दो वर्ड्स तीन वर्ड्स कोई भी गिवन हो जिनका फर्स्ट लेटर सेम हो उसे एलिट्रेशन कहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बोला ये है एक एलिट्रेशन का एग्जाम्पल, मिकी माउस लिखा है यहाँ पे। अब मिकी भी एम से शुरू हो रहा है, माउस भी एम से शुरू हो रहा है, ये एलिट्रेशन हो गया। ये लिखा है कोका कोला मैंने, तो कोका कोला में सी से कोका, सी से कोला, तो ये एलिट्रेशन हो गया। तो जब भी आपको कोई ऐसे वर्ड दिखे जहाँ पे सेम जो है सेम अल्फ़ाबेट से या सेम साउंडिंग वर्ड से जो है, जैसे स की साउंड आ रही है, ये कोका कोला में क की साउंड आ रही है, उससे स्टार्ट हो तो उसे एलिट्रेशन कहते हैं। It is a repetition of a letter और sound in two और more words in a sentence. एक सेंटेंस में दो से ज़्यादा अगर वर्ड ऐसे हो जो सेम अल्फ़ाबेट से या सेम साउंडिंग अल्फ़ाबेट से यूज हो रहे हो तो उसको हम कहते हैं। जैसे कि उन्होंने कहा माय मदर, माय मदर, बार बार क्या करें, एम से माय, एम से मदर, ये भी एलिट्रेशन हो गई। दैट थॉट, ये भी एलिट्रेशन है। I said was see you soon, तो ये सी यू सून क्या है, इसमें सेड आ गया, इससे सी आ गया, सून आ गया इससे, ये भी हो गया भाई साहब एलिट्रेशन। ठीक है, it helps to give words that sound similar and extra emphasis so that they stand out in our minds. तो भैया ये सब क्यों, ये पोइटिक डिवाइसेस का मतलब ही होता है कि भाई कोई भी चीज़ है, कोई भी चीज़ की एम्फोसिस करने के लिए, बात की गहराई समझाने के लिए इनको यूज़ किया जाता है। मेटाफर मैं आपको बता चुकी हूँ, when we compare two things that are not like, ठीक है, जैसे कि उन्होंने बोला मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग, जो है खुशी से बच्चे दौड़ते हुए आ रहे थे। यहाँ पे वो इसका कंपैरिजन कहीं ना कहीं अपनी माता से कर रही थी कि उनकी माता वहाँ पे जो है गाड़ी में बैठी हुई बिल्कुल सो रही थी एंड she was looking, बिल्कुल ही ऐसा लग रहा था उनका फेस जैसे कोई चमक ही नहीं बची है। वहीं पे वो कंपेयर करके हमें दूसरी तरफ दिखाती हैं उन बच्चों को। उन्होंने सिमली नहीं दिखाई, बट इसमें क्या सिमली क्या लगती, इसमें लाइक तो कुछ लगा नहीं सकते थे। उन्होंने कहा एक तरफ वो बच्चे जो खुशी से घर से दौड़ते हुए आ रहे हैं, वो यूथ वाइटलिटी यंग है वो, और वहाँ मेरी माँ बूढ़ी बिल्कुल बुढ़ापा शो कर रही है। ठीक है जी, मेटाफर समझ में आ गया, मैरी चिल्ड्रन स्पेलिंग मेटाफर है, मार्क कर लो। पर्सोनिफिकेशन बता दिया है, ट्री स्प्रिंटिंग है, सिमिली बता दिया है, her face action like that of a corpse and late winter moon है हमारी सिमिली। हो गई हमारी माय मदर एट 66 के सारे पोएटिक डिवाइसेस कंप्लीट। मैं सोलो वीडियो भी इसकी अपलोड कर दूंगी कि तुम उससे भी देख सकते हो। ठीक है जी, अगला पढ़ते हैं अब हम कीपिंग क्वाइट, जो हमारी पोम है जिसमें कहा जाता है भैया 12 सेकंड तक चुप रहो और कमाल देखना उस चीज़ का, उसके पोएटिक डिवाइसेस। तो पहला पोएटिक डिवाइस इसमें आता है alliteration. I don't think so मुझे अब दोबारा बताने की जरूरत है आपको कि एलिट्रेशन कौन सा पोएटिक डिवाइस होता है। तो भाई साहब एलिट्रेशन वो होता है जब दोनों जो है सेंटेंस के अंदर जो भी वर्ड जब सेम अल्फ़ाबेट से या सेम साउंडिंग वर्ड से स्टार्ट हो रहा हो तो उसे कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ देखो वी विल काउंट, तो इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू वी विल, ये आ गया आपका एलिट्रेशन दिख गया आपको। सडन स्ट्रेंजनेस, अब आपको एग्जाम में क्या आएगा, एक ऐसा लाइन दे दी जाएगी, बोलेंगे पहचानो इसमें एलिट्रेशन है या नहीं, तो तुम वो कोका कोला मिकी माउस वाले एग्जाम्पल से समझ जाना। जैसे तुम यहाँ देख रहे होगा सडन एस से शुरू हो रहा है, स्ट्रेंजनेस एस से एलिट्रेशन आ गया। स्टॉप फॉर वन सेकेंड, अब ये मत सोचना दीदी ये तो बहुत दूर दूर है वर्ड, तो फिर इनमें क्यों जो है हम एस और एस को मान रहे हैं, नहीं, जब इनको ऐसे इन्वर्टेड कॉमर्स में बंद कर रखा है, जब क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो समझ जाना कि भाई ये भी स्टॉप फॉर वन सेकेंड, तो भाई ये हो गया, ये तो पक्का वाला है, पक्का वाला alliteration. His hurt hand, H H H sound आ गई। क्लीन क्लोथ्स, सी सी, ठीक है, समझ गए आप मेरी बात को, एलिट्रेशन हो गई। कीपिंग पॉइंट की एलिट्रेशन कॉपी करते रहो, तुम कॉपी मत करो, पेन पेंसिल तो तुम पता नहीं कब लेकर आओगे, जमाना हो जाएगा। तुम कमेंट सेक्शन ओपन करो, जो जो मैं बता रही हूँ उसको टाइप करते रहो, याद हो जाएंगे सारे के सारे आपको, ठीक है जी। नेक्स्ट रेपिटेशन, लिखो रेपिटेशन की स्पेलिंग बिल्कुल ठीक ठीक। रेपिटेशन आपको पता है, मैंने कहा है गहराई समझाने के लिए बात की यूज़ हुआ जाता है। जैसे यहाँ पे विदाउट रश विदाउट इंजन, अब वो विदाउट रश भी तो एक बार कह सकती थी वो पोएट हमारे, उन्होंने लिखा विदाउट रश, बिना किसी रश के, बिना किसी हबड़ दबड़ के, बिना किसी जल्दीबाजी के, विदाउट इंजन, बिना किसी इंजन के। यहाँ वो कह रहे थे फैक्ट्री बंद कर दो, हबड़ दबड़ बंद कर दो, आप अपने आप को थोड़ा शांत रखो, तो विदाउट रश विदाउट इंजन जब उन्होंने दो बार कहा तो ये एम्फोसिस कर रहा है उनके इस बात को कहने पे। तो without rush without engine repetition हो गया, समझ में आ गया हमारे को जी, ठीक है। आप सिंबॉलिज्म, सिंबॉलिज्म क्या पोएटिक डिवाइस होता है, जब भी पोएम में वेरियस सिंबल्स यूज करे जाते हैं उसको सिंबॉलिज्म कहते हैं। जैसे उन्होंने बोला ब्रदर्स, ठीक है, ब्रदर्स वो किसको, मैनकाइंड को सिम्बॉलाइज कर रहा है। वो कह रहे हैं put on clean clothes brothers, तो मतलब सिर्फ लड़कों को नहीं कह रहे हैं, भाइयों को नहीं कह रहे हैं कि सगे भाई या कज़न भाई जो है लड़ाई झगड़ा छोड़ देना, नहीं, वो पूरी दुनिया में कह रहे हैं कि सब मैनकाइंड के जो लोग हैं, जितने भी दुनिया के आ-, आम जनता है, जितने भी लोग हैं, तुम जो है वॉर वॉर मत करो। ग्रीन वॉर, ग्रीन वॉर किस चीज़ का सिंबल है, इट रेफर्स टू डिफॉरेस्ट्रेशन। जो हम पेड़ काटते जा रहे हैं अपनी मदर अर्थ के ऊपर से, अर्थ को जो है बिल्कुल हम, अ, सारे पेड़ कट कर रहे हैं, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसको वो ग्रीन वॉर कह रहे हैं। So green war here symbol है डिफॉरेस्टेशन का। आप सोचो ग्रीन वॉर कैसा होता है भैया, क्या ग्रीन कलर के बम गोले फेंकते हैं मुंह पे एक दूसरे के? नहीं, वो क्या है, ग्रीन वॉर है। जब हम पेड़ काटते हैं तो उससे भी हम अपना वॉर जितना ही नुकसान करते हैं। War with gas, war with gas क्या हो गया, वॉर विद गैस है पॉल्यूशन, जो इतना पॉल्यूशन हम कर रहे हैं। क्लीन क्लोथ्स हमें क्या समझा रहा है यहाँ, क्लीन क्लोथ्स मतलब क्या साफ कपड़े पहने हुए? नहीं, वो कह रहे हैं अपना पर्सपेक्टिव बदलो, अपनी सोच बदलो, समझो तुम कितना नुकसान पहुंचा रहे हो अर्थ को, and see the difference. Shade, shade क्या सिंबलाइज करता है यहाँ, प्रोटेक्शन। वो कहते हैं ना क्लीन क्लोथ्स पहन के आओ and walk under the shade. Shade क्या है यहाँ पे, शेड है प्रोटेक्शन, कि आप जो है प्रोटेक्ट करो खुद को, मदर अर्थ को, सब चीज़ों को, ठीक है जी। समझ गए आप लोग सिंबल्स लिख, ऐसे ही आ जाएंगे डायरेक्ट एग्जाम में भैया, लर्निंग कर लो तुम लोग। एंटीथीसिस, एंटीथीसिस क्या होता है, दो कंट्रास्टिंग आइडियाज़ को जब दिखाया जाता है उसको हम एंटीथीसिस कहते हैं। जैसे कि पहली लाइन एंटीथीसिस है, count to twelve and we will all keep still. भाई जब हम काउंटिंग कर रहे हैं तो we are like one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, और वहीं पे वो कह रहे हैं स्टिल रहो। तो ये एक तरीके का क्या है, एंटीथीसिस है कि एक तरफ तो कह रहे हैं काउंटिंग करो, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि भैया आप जो है चुप हो जाओ, बिल्कुल स्टिल हो जाओ। Here counting and keeping still are contrasting activities and put together. तो काउंटिंग तो देखो आपको कोई तुम मन में सोचने की मत करना, जब भी जैसे स्कूल में काउंटिंग कराते हैं तो कैसे बोलते हैं वन टू थ्री, तो उसमें हम बोल रहे हैं, फिर वो कह रहे हैं कीप स्टिल, तो इसलिए ये एंटीथीसिस है। ये थोड़ा पता नहीं आएगा नहीं आएगा, बट फिर भी मैंने ऐड कर दिया है। नेक्स्ट पर्सोनिफिकेशन पता है आपको, जो भी चीज़ ह्यूमन ना हो उसको ह्यूमन लाइक करेक्टर दे तो वो होती है पर्सोनिफिकेशन। जैसे, अ, कीपिंग क्वाइट में यूज हुआ है, earth can teach us everything, earth, earth human है, अर्थ क्या पढ़ा सकते हैं आपको, अर्थ पढ़ा तो नहीं सकते आपको, तो इसलिए यहाँ पे ये हो गया पर्सोनिफिकेशन। नेक्स्ट मेटाफर, मेटाफर मैंने आपको बताया है जब भी कंपैरिजन होता है without using as and like तो उसको हम कहते हैं मेटाफर। जैसे कि उन्होंने यहाँ शेड बोला है, शेड से उनका मतलब है, अ, एक प्रोटेक्ट करने का, ठीक है, तो ये हो गया आपका मेटाफर। एनजैबमेंट, एनजैबमेंट क्या होता है, जब भी देखो आप कोई पोम देखोगे उसका कोई आप एक्सट्रैक्ट देखना, अगर उसमें कोई भी पंचुएशन साइन ना लगाओ, फुल स्टॉप कॉमा कोई भी ना लगाओ, तो वो एनजैबमेंट चल रही होती है उसमें। जैसे कि उनकी जो पहली लाइन है now we will count to twelve, ठीक है, for once on the face of the earth let's not speak in any language, let's not stop for one second and not move our arm so much, ठीक है। तो इट क्या होती है, जब भी कभी आप देखोगे किसी पोम में कि किसी सेंटेंस को कंटिन्यू करा जा रहा है, काफ़ी लंबा खींचा जा रहा है, तो आप नोटिस करोगे तो वहाँ पे एनजैबमेंट यूज होती है।
Enjambment is the
कीपिंग क्वाइट में कहा हुई है, यहाँ देख लो, now we will count to twelve and we will keep all keep still में for once on the face of the earth वाली लाइन में, ये देखो कितनी लंबी लाइन है, यहाँ पे जो है पूरा सेंटेंस को क्या आपको जो है पूरा फुल स्टॉप कितनी देर बाद लगा है। ये एक स्टैंजा वाइज अगर आप देखोगे तो आप समझोगे कि ये एनजैबमेंट है, ठीक है जी। तो यहाँ पे गाइस हमारा कंप्लीट हो चुके हैं, अ, कीपिंग क्वाइट के भी सारे के सारे पोएटिक डिवाइसेस। अब एक और आपका पास जो है पोएटिक डिवाइस है कीपिंग क्वाइट में से, ये इंपॉर्टेंट है तो बता देती हूँ।
अब पढ़ते हैं।
देखो यहाँ पे आर्म्स जहाँ पे यूज़ हुआ है ये एक पन है। पन क्या होती है, फिगर ऑफ स्पीच जहाँ पे वर्ड्स के साथ खेला जाता है, आप एक तरीके से ये मानो, यानी कि एक ऐसा वर्ड यूज़ करा गया है जिसके मल्टीपल मीनिंग्स हो सकते हैं। जैसे उन्होंने कहा let's not move our arms so much, तो यहाँ पे आर्म्स से उनका मतलब वेपन भी था और अपने बाजुओं का भी था कि भाई अभी तुम कुछ देर शांत हो जाओ, उनका मतलब ये था। तो यहाँ पे पन यूज़ हुआ है, ठीक है। अगली पोम के पोएटिक डिवाइसेस रीड करते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट पोम जिसका नाम है थिंग ऑफ ब्यूटी के हमारे पोएटिक डिवाइसेस। तो अभी तक तो तुम्हें पोएटिक डिवाइसेस समझ चुकी हो, तो अब तो और ज़्यादा आसानी होगी इनको समझने में। थिंग ऑफ ब्यूटी में बहुत सारे मेटाफर यूज हुए हैं, जैसे कि बावर। बावर होता है ट्री का शेड, बट वहाँ यहाँ पे वो बावर कह रहे हैं, अ, उस ट्री की छाँव को वो कह रहे हैं कि वो तुम्हारे को बहुत ही ब्यूटीफुल चीज़ है नेचर की है वो, क्योंकि वो तुम्हें क्या प्रोवाइड करेगा, वो तुम्हें अच्छी नींद प्रोवाइड करेगा, तुम वहाँ जाओगे तो you will feel happy. तो एक तरीके से वो जो है बावर यानी कि जो ट्री का शेड है उसको ब्यूटी से कंपेयर करेगी, ये एक ब्यूटीफुल चीज़ हो गई, ठीक है जी। नेक्स्ट जो है स्वीट ड्रीम्स, स्वीट ड्रीम्स को भी वो ब्यूटी से कंपेयर करेगी, स्वीट ड्रीम्स भी बहुत ब्यूटीफुल है। Wreathing a flowery band, wreathing a flowery band मतलब वो कहते हैं ना अपनी मेमोरी बनाओ, अपनी यादों को बुनो एक अपनी यादों को, endless fountain of immortal drink को भी उन्होंने ब्यूटी ही कहा है, ठीक है, कि ये भी एक ब्यूटी है।
ड्रिंक, ठीक है।
फ्लावरी बैंड को भी वो ब्यूटी कह रहे हैं, स्वीट ड्रीम्स को भी वो ब्यूटी कह रहे हैं, और जो है बाबर को भी वो ब्यूटी कह रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका मेटाफर। एलिट्रेशन ये देख लो, साफ साफ दिख रहा है, नोबल नेचर्स एन एन से शुरू हो रहा है, कूलिंग कोवर्ट में ये सी से शुरू हो रहे हैं, बैंड टू बाइंड ये हो गया बी से, आपको एलिट्रेशन साफ साफ नजर आ रही है। इमेजरी बहुत बढ़िया यूज़ करी गई है इस पोम के अंदर। इमेजरी मतलब जब कोई वर्ड आए तो आपके दिमाग में उसकी फोटो बन जाए, जैसे फ्लावरी बैंड तो आपके दिमाग में फूलों की माला आ गई होगी, तो आपके दिमाग में शायद कोई पेड़ का शेड आ गया होगा।
लेडी बूंद शेड।
डैफोडिल्स इन ग्रीन वर्ल्ड तो आपके दिमाग में आ गए होंगे अगर आपने डैफोडिल देखे है तो जंगल में डैफोडिल खिले हुए। क्लियर रिल्स, रिल मैंने आपको बताया, मैं कह रही हूँ कि एक पत्ती, एक नहर जा रही है एक जंगल के बीच में, आ गई ना दिमाग में photo. Clear rills, cooling covert, grandeur of dooms, endless of endless fountain of eternal drink, ये सब क्या है, ये सब है आपके इमेजरी है, ठीक है। सिंबल, एक सिंबल यूज करा गया है आपकी इस पोम में, सिंपल शीप। सिंपल शीप वो क्या कह रहे हैं, मैनकाइंड को कह रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांसफर्ड एपिथेट। अब ट्रांसफर्ड एपिथेट कौन सा Poetic Device होता है, जब भी किसी जो है चीज़ के पीछे आप अगर वो लगा देते हो, कोई एडजेक्टिव लगा देते हो, बेसिकली नाउन के पीछे होता है, जब भी आप किसी नाउन के पीछे कोई एडजेक्टिव लगा देते हो तो उसे ट्रांसफर्ड एपिथेट कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखो डेज, डेज क्या है, डेज तो डेज होते हैं, नॉर्मल डेज होते हैं, कोई भी दिन हो सकता है। अब उन्होंने कहा है दिन को, उन्होंने क्या कहा है, ग्लूमी, ग्लूमी मतलब दुखी। तो क्या दु-, दिन दुखी होते हैं, इंसान दुखी होता है, दिन थोड़ी दुखी होते हैं। तो ये हो गया ट्रांसफर्ड एपिथेट। वो कह रहे हैं दिन तो दिन होता है बट ये दुखी दिनों की बात कर रहे हैं, ठीक है। वेज, वेज मतलब होता है रास्ता। अब रास्ता तो रास्ता होता है, इन्होंने रास्ते को लिखा है ओवर डार्केंड, ठीक है, कि बहुत अंधेरा रास्ता। तो उन्होंने रास्ते की क्वालिटी भी बता दी कि रास्ते तो हैं बट रास्ते काफ़ी अंधेरे हैं, ठीक है। तो ये आपका आ गया ट्रांसफर्ड एपिथेट, ठीक है।
ओके, तो
तो आप देखते हैं हम रोड साइड स्टैंड के इंपॉर्टेंट Poetic Devices, ठीक है जी। तो चलो इसको देखते हैं। सबसे पहले तो ट्रांसफर्ड एपिथेट इसका याद कर लो बहुत अच्छे तरीके से। जैसे कि आप यहाँ पे देखो पॉलिश्ड ट्रैफिक लिखा है। ट्रैफिक यहाँ पे मतलब होता है, अ, गाड़ियों से है ट्रैफिक, या फिर नॉर्मल आप ट्रैफिक देखो। अब भैया ट्रैफिक तो ट्रैफिक होता है, ट्रैफिक पॉलिश थोड़ी होता है, पॉलिश तो जो है, अ, पॉलिश थोड़ी हो सकता है। तो एडजेक्टिव लग गया ना किसी भी ऐसी चीज़ के पीछे, तो ये हो गया हमारा ट्रांसफर्ड एपिथेट। जब भी नाउन के पीछे अगर कोई एडजेक्टिव लग जाए तो उसको हम ट्रांसफर्ड एपिथेट कहते हैं। जैसे आप यहाँ देखो सेल्फिश कार्स है, भाई कार तो कार होती है, कार को आप सेल्फिश कैसे कह सकते हो? तो आपने जब एक जो है ऐसी चीज़ के पीछे लगा दिया आपने एक एडजेक्टिव जो एक आपका नॉन लिविंग थिंग है, नाउन कहते हैं। अगर किसी नाउन के पीछे आपने एडजेक्टिव लगा दिया तो वो होता है ट्रांसफर्ड एपिथेट। तो सेल्फिश कार्स जो हो गई वो है ट्रांसफर्ड एपिथेट, और पॉलिश ट्रैफिक ट्रांसफर्ड एपिथेट है। मैंने एक क्वेश्चन पेपर देखा था, उसमें सेल्फिश कार के साथ में पर्सोनिफिकेशन भी ऑप्शन में दे रखा था और कहीं जगह उसको भी करेक्ट कर रखा था। मैंने भी कल वाली वीडियो में एक वीडियो में कहा था, बट नहीं, अगर सेल्फिश कार आए तो राइट ट्रांसफर्ड एपिथेट, ठीक है। ट्रांसफर्ड एपिथेट इस पे जाएगा क्योंकि कार एक नाउन होता है, उसके पीछे हमने क्वालिटी लगा दी कि ये गाड़ियाँ सेल्फिश हैं, तो ये पक्का ट्रांसफर्ड एपिथेट है और पॉलिश ट्रैफिक भी ट्रांसफर्ड एपिथेट है, ध्यान रखना मेरी इस बात को, ठीक है जी। आगे पढ़ते हैं मेटाफर, अब पढ़ते हैं हम। मेटाफर यूज हुआ है the flower of cities from sinking and withering faint. तो मैंने आपको कहा था जब भी कंपैरिजन कर रखे हो और वहाँ पे एज और लाइक का यूज ना हो, वो है हमारा मेटाफर। जैसे उन्होंने यहाँ फ्लावर ऑफ सिटीज़ किसको बोला है, शहर के लोगों को, सिटी ड्वेलर्स को उन्होंने फ्लावर ऑफ सिटीज़ बोला है कि भैया ये तो चहकते हैं, इतना पैसा है इनके पास, डेवलपमेंट है इनके पास शहर का, तो यहाँ पे उन्होंने फ्लावर ऑफ सिटीज़ बोला है शहरी लोगों को। तो यहाँ पे उन्होंने जो है फ्लावर्स का, खिले हुए फूलों का कंपैरिजन कर दिया सिटी के ड्वेलर से या एक तरीके से, तो इस चीज़ को हम मेटाफर कहेंगे। Swarm over their life, swarm मतलब क्या होता है, स्वाम मतलब होता है ऐसे जैसे मक्खियाँ भिनभिनाती है ना किसी के सर पे, तो भाई ऐसे ही उन्होंने कहा है, कंपेयर करा है कि जैसे मक्खियाँ भिनभिनाती है लोगों के सरों पे, वैसे ही ग्रीडी गुड डूअर्स, यानी कि जो लोग जो है दिखावा करते हैं अच्छा काम करने का, वो उन लोगों की लाइफ के ऊपर स्वाम करते हैं। Teaching them how to sleep, they sleep all day, ये भी एक तरीके का जो है मेटाफर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम ऑक्सीमोरॉन एंड एलिट्रेशन, ठीक है। एलिट्रेशन भी है यहाँ पे और ये ऑक्सीमोरॉन भी है। तो पहले ऑक्सीमोरॉन बताती हूँ, ऑक्सीमोरॉन क्या होता है। ऑक्सीमोरॉन मतलब जब भी दो कंट्रास्टिंग चीज़ें इकट्ठी हों, ठीक है। जैसे मैं कह रही हूँ वेकिंग स्लीप, ठीक है, मैं कह रही हूँ वेकिंग जगा हुआ स्लीप अस्लीप, ठीक है। तो ये क्या हुआ भैया, एक समय पे कोई इंसान जागा हो सकता है या सोया हुआ हो सकता है। तो जब आप कोई दो उल्टी सीधी बातें इकट्ठी करो तो वो होता है ऑक्सीमोरॉन। जैसे यहाँ पे जो है ये, ये लाइन देखो आप, ग्रीडी, ग्रीडी मतलब लालची, गुड डूअर मतलब अच्छा इंसान, बहुत अच्छा काम करने वाला किसी के लिए। तो क्या लालची लोग किसी के लिए बहुत भला करेंगे, किसी के साथ कुछ अच्छा करेंगे? नहीं भैया। तो ये दो कंट्रास्टिंग आइडियाज इकट्ठे लेके हैं, ये oxymoron. Beneficent beast of prey, beast of prey मतलब बहुत ही ज़्यादा जंगली जो किसी के ऊपर वार करे, और बेनिफिशिएंट मतलब किसी का फ़ायदा होने वाला। क्या कोई किसी के ऊपर जंगली इंसान जो है किसी बीस्ट क्या किसी का बेनिफिट कर सकता है? नहीं ना। तो ये दो जो है क्या है कंट्रास्टिंग आइडियाज़ इकट्ठे लिखे हैं, तो ऑक्सीमोरॉन है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं एलिट्रेशन भी आ रही है, जी जी से शुरू हो गया, beneficent beast of prey B B से शुरू हो गया, ठीक है। अब बहुत सारे पर्सोनिफिकेशन है इस वाली पोम के अंदर, जैसे a road side stand to pathetically plead, pathetically plead मतलब क्या हुआ भैया, बहुत गुजारिश कर रहा है। क्या भैया कोई दुकान गुजारिश कर सकती है? नहीं, इंसान कर सकते हैं, तो भाई ये हो गया। और यहाँ पे ये पथेटिकली प्लेड एलिट्रेशन तो भरे पड़े होते हैं पोम्स के अंदर, पी से पथेटिक, पी से प्लेड, बट आप रियल वाला पोएटिक डिवाइस यहाँ ज़्यादा पकड़ना, ये पर्सोनिफिकेशन है। Sadness that lurks near the open window there, अब विंडो जो है, विंडो है, विंडो सैड थोड़ी हो जाएगी, विंडो के आसपास सैडनेस कैसे आ जाएगी, पर्सोनिफिकेशन हो गया, ठीक है जी। तो ये कुछ पर्सोनिफिकेशन है। अब पढ़ते हैं हम आंट जेनिफर्स टाइगर के जो है इंपॉर्टेंट Poetic Devices पे। जैसे पहला देख लो, एलिट्रेशन, फिंगर्स फ्लटरिंग जो है एलिट्रेशन हो गया। Prancing proud, chivalric certainty, weight of wedding band, सब हो गए एलिट्रेशन। विजुअल इमेजरी मतलब दिमाग में इमेज बने। Bright topaz denizen, bright topaz मतलब डेनिजन मतलब क्या आपको दिखाई दे रहा है, एक, अ, टाइगर जो जंगल में हो, ठीक है। वर्ल्ड ऑफ ग्रीन, हरा हरा सा जंगल दिखाई दे रहा है। आयरनी, आयरनी मतलब जो आपको कहा जा रहा हो उससे बिल्कुल उल्टा हो जाए। It is ironical that Aunt Jennifer's create tigers will continue prance freely while aunt herself will remain terrified even after her death. ये आयरनी है इस पोम की कि आंटी ने जो टाइगर बनाया वो तो उनके मरने के बाद भी वैसे ही प्राउडली चलते रहेंगे, बट आंटी ने गिव अप कर दिया है। सिंबल देखते हैं अब हम, बहुत सारे सिंबल यूज हुए हैं इस पोम के अंदर, जैसे wedding band, wedding band symbol है जो उनकी जो है ना सगाई की अंगूठी है, वो सिंबल है ऑपरेशन का, जो उनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, अनहैप्पी मैरिजेस का, ठीक है जी। नेक्स्ट, अब ये तो पूरा पूरा मैंने जो ये लाइन लिखी है इसे रीड कर लो, इससे तो शॉर्ट क्वेश्चन में भी हेल्प मिल जाएगी। आंट जेनिफर सिंबल है, आंट जेनिफर सिर्फ एक औरत नहीं है, आप मान लो आंट जेनिफर बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जो विक्टिम हो चुकी है मेल ऑपरेशन का, ठीक है। टाइगर, टाइगर क्या सिंबलाइज कर रहा है, टाइगर सिंबलाइज कर रहा है यहाँ पे बिल्कुल एक डिफरेंट पर्सनैलिटी हमारी आंट जेनिफर से। टाइगर फ्रीडम रिप्रेजेंट करता है इस पोम के अंदर कि टाइगर फ्री है, ठीक है, टाइगर फियरलेस है, बट आंटी ऐसी नहीं है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं अब हम। एम एम्ब्रॉयडरी क्या है, एम्ब्रॉयडरी जैसे आंटी एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, एम्ब्रॉयडरी आंटी की क्रिएटिव एक्सप्रेशन है, ठीक है, कि आंटी अपनी क्रिएटिविटी शो कर रही हैं, तो एम्ब्रॉयडरी भी एक सिंबल दिखाया गया है आंटी की क्रिएटिविटी का, ठीक है। लास्ट स्टैंजा में आंट क-, कैसे दिखाई गई है, लास्ट स्टैंजा में आंटी जेनिफर जो है वो बिल्कुल ऐसे दिखाई गई है कि वो लॉस्ट कर चुकी है अपनी आइडेंटिटी भी और अपना नेम भी, वो मर जाती है जब ऐसा दिखाया जाता है। अब ये मेटाफर देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट मेटाफर्स यहाँ पे यूज़ हुए हैं, जैसे ये देखो आप, रिंग्ड विद ऑर्डील्स, डिवाइस है यहाँ पे, जैसे टेरिफाइड फिंगर्स, ये ट्रांसफर्ड है, फिंगर तो फिंगर होती है, फिंगर को उन्होंने कहा डरी हुई फिंगर्स, एडजेक्टिव लगा दिया उसके साथ में, उसको एक क्वालिटी दे दी कि डरी हुई फिंगर्स हैं, तो ये हो गया आपका जो है ट्रांसफर्ड एपिथेट।
एक और पोइटिक
और दो एक्शन वर्ड्स यूज हुए हैं इसमें, पेस और प्रांस, ये एक्शन दिखा रहे हैं, पेस चलना, प्रांस मतलब बहुत प्राउडली वॉक करना, राइम, तो ये जो है राइम स्कीम के साथ सेट बैठने के लिए ऐसा बनाया गया है। तो दो एक्शन वर्ड्स भी इसमें यूज हुए हैं इस पोम के अंदर। तो विद दिस हमने सारे के सारे पोइटिक डिवाइसेस जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम नेक्स्ट टॉपिक कवर कर रहे होंगे।